Hello everybody, this is Miricha and welcome back to my channel Legal Scanning. आज हम एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट के साथ करने वाले हैं डील, जो कि जनरली लोगों को पता होना बहुत ही ज़रूरी है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, जो जनरल पब्लिक होती है उनकी जो ग्रीवियंसेस होते हैं वो कौन से लॉज के अंदर आते हैं, क्या आपको पता है? और जो कि एक इंडिविजुअल होता है उसके जो ग्रीवियंसेस होते हैं वो गवर्न कौन से लॉज करते हैं, तो इसी के बारे में आज हम जानेंगे। तो चलिए आज की इस सेशन को करते हैं स्टार्ट। देखिए, आज हम करने वाले हैं deal what is public law and what is private law. Public और private Law जो होता है वो आखिरकार होता क्या है, तो चलिए जानते हैं इसके बारे में। पे हम डिफरेंस देखेंगे, ठीक है, Public Law और जो private Law होता है उनके बीच में डिफरेंस देखेंगे। तो सबसे पहला जो है वो जो कॉन्सेप्ट होगा ये होगा हमारा Public Law. तो इसका जो कॉन्सेप्ट है पहले हम उससे डील करेंगे, ठीक है। तो चलिए जानते हैं Public Law होता क्या है। देखिए, Public Law जो होता है वो एक सेट ऑफ रूल्स है, ठीक है, सेट ऑफ रूल्स है जो कि फॉर्म करता है रिलेशनशिप। किनके किनके बीच में फॉर्म करता है, तो वो करता है प्राइवेट इंडिविजुअल्स के बीच में और पब्लिक बॉडीज के बीच में, ठीक है। ये एक रिलेशनशिप फॉर्म करता है प्राइवेट इंडिविजुअल और पब्लिक बॉडीज के बीच में। अब ये पब्लिक जो बॉडीज हैं उनमें कौन-कौन सी चीज़ें आती हैं, तो पब्लिक बॉडीज में आती हैं आपके गवर्नमेंट जो डिपार्टमेंट्स होते हैं, ठीक है, अलग-अलग जो डिपार्टमेंट होते हैं गवर्नमेंट के अंदर, तो ये आती है पब्लिक बॉडीज में। और लोकल अथॉरिटीज, ठीक है, लोकल लेवल पे हमने कई सारी अथॉरिटीज देखी होंगी, है ना, तो वो भी आती हैं किन में, ये जो पब्लिक बॉडीज हमने जो यहाँ पे देखा उनके अंदर। आगे बात सुनिए, चलिए, तो जनरली हम देखेंगे कि public laws deal with issues that affects the general public और सोसाइटी एज अ होल, ठीक है। ये जो Public Laws होते हैं ये जनरली आप देखेंगे कि ये गवर्न करते हैं, किनको गवर्न करते हैं, ये उनको गवर्न करते हैं जो कि अफेक्ट करता है सोसाइटी एज अ होल, ठीक है। जनरल पब्लिक जहाँ पे ये कॉन्सेप्ट आता है वहाँ पे आप देखेंगे Public Law जो रहता है वो अपना स्टैंड लेता ही लेता है, ठीक है। तो public law protects the society as a whole, ठीक। अब इसमें एक एग्जाम्पल ले लें, मान लीजिए किसी ने मर्डर कमिट किया है, है ना, मर्डर कमिट किया है, तो ये जो मर्डर कमिट किया है इसका पनिशमेंट क्या है, ये इंडिविजुअल देगा। ये रिफॉर्मेटिव वाला भी टाइम नहीं चल रहा है कि पहले जो एंशिएंट टाइम्स में रिफॉर्मेटिव वाला सिस्टम था, टिट फॉर टैट कि मतलब तुमने मुझे मारा मैंने तुमको मारा, ठीक है, ऐसा वाला सिस्टम था। यहाँ पे ऐसा अभी नहीं चल रहा है क्योंकि यहाँ पे एक स्टेट है, ठीक है, जो कि एक अथॉरिटी है, ठीक है, सुप्रीम अथॉरिटी है, ठीक है।
अब उसके पास ये पावर है, हम ही लोगों ने दिया है। सोशल कॉन्ट्रैक्ट थ्योरी जब आप पढ़ेंगे तो हम ही ने उनको ये पावर दिया था कि आप हमें गवर्न करिए, है ना। तो यहाँ पे स्टेट जो है वो उसका कॉन्सेप्ट यहाँ पे हमें देखने को मिलेगा, ठीक है। तो ये जो स्टेट होगी ये क्या करेगी, उसके पास ये पावर होगा कि किसी ने जो हीनियस क्राइम कमिट किया है तो स्टेट उसको पनिश करेगी, ना कि एक इंडिविजुअल। इसीलिए ये जो क्राइम है, ठीक है, क्राइम जनरली आप देखेंगे तो कोई भी क्राइम जो भी कमिट करता है एक इंडिविजुअल तो वो स्टेट पनिश करती है, इंडिविजुअल नहीं करता पनिश, ठीक, ठीक है। तो देखिए public law is typically determined and enforced by the government agencies. अब ये जो Public Law होती है ये इन्फोर्स की जाती है किनके द्वारा, ये जो हमारा गवर्नमेंट एजेंसीज होता है उनके द्वारा ये इन्फोर्स किया जाता है, ठीक है। Whereas the government typically removes its itself from the enforcement of private law. ये अपने आप को हटा लेती है, काट देती है, जो private Law होता है उनसे ये अपने आप को दूर रखती है, ठीक है, अपने आप को वहां से निकाल लेती है। आगे बात समझ में कि ये जो Public Law एक्चुअली कॉन्सेप्ट जो है वो क्या है, तो चलिए इनके एग्जाम्पल्स कुछ देख लेते हैं। देखिए अब ये जो Public Laws होते हैं उनमें ये क्या कंप्राइज करते हैं, जो हमारे कॉन्स्टिट्यूशनल जो लॉज होते हैं, ठीक है, कॉन्स्टिट्यूशनल जो लॉज होते हैं, क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशन ही अपना सब कुछ है, ठीक। एक कंट्री का जो कॉन्स्टिट्यूशन होता है, जैसे हमारे इंडिया का जो कॉन्स्टिट्यूशन है वही है एक तरह से, वही सबसे पावरफुल है, क्योंकि उसमें ही कई सारे प्रोविजंस दिए गए हैं, कई सारे आर्टिकल्स दिए गए हैं जो कि आपको बताता है कि actually how the country should function, है ना। तो ये जो यहाँ पे Public Law का जो कॉन्सेप्ट आता है वहां पे आप देखेंगे जो कॉन्स्टिट्यूशन है वो सबसे प्रायर जो मोस्ट होता है वो रहेगा ही रहेगा, ठीक है। अब दूसरा जो आ गया एडमिनिस्ट्रेटिव लॉ। एडमिनिस्ट्रेटिव लॉ जो होता है उसमें आपको प्राइवेट जो लॉज होते हैं वो भी देखने को मिलेंगे, ठीक है, लेकिन Public Laws भी उसमें आपको देखने को मिलेंगे, ठीक। वहीं पे टैक्स लॉ, ठीक है, टैक्सेशन में भी आप देखेंगे कि प्राइवेट और पब्लिक दोनों ही लॉज देखने को आपको मिलेंगे, ठीक है। Criminal as well as the all procedural laws. Criminal law जैसे मैंने आपको कुछ एग्जाम्पल दिया, ये क्राइम वाला, ठीक है, जो कि मर्डर वाला जो मैंने आपको बताया, वैसे ही जैसे रेप हो गया, है ना, ये जो सारी चीज़ें होती हैं वो आपको क्रिमिनल लॉज में ही देखने को मिलेंगी, ठीक है, जो कि Public Law के कॉन्सेप्ट में आता है, उसके ही अंडर में आता है, ठीक है। और जो भी प्रोसीजरल जो लॉज होते हैं वो सब हमारे किनके अंदर में आते हैं, Public Laws के अंदर में आते हैं, ठीक है। समझ में आ गई? तो अभी तक हमने जो भी जाना, हमने जाना Public Law के बारे में, और आखिरकार Public Law क्या होता है, किनके किनके बीच में रिलेशनशिप ये फॉर्म करता है और कैसे फंक्शन करता है, है ना। तो चलिए बढ़ते हैं आगे और देखते हैं अपने अगले कॉन्सेप्ट के बारे में, that is private Law.
private law क्या होता है? Public Law तो जो होता है वो किसके किसके बीच में रिलेशनशिप फॉर्म करता है, एक प्राइवेट इंडिविजुअल और जो कि गवर्नमेंट बॉडीज होती हैं उनके बीच में। लेकिन प्राइवेट जो लॉ होता है वो क्या होता है, is a body of law which governs the relationship between the private individuals only. ठीक है, यहाँ पे जो रिलेशनशिप फॉर्म हो रहा है ये दो लोगों के बीच में हो रहा है, प्राइवेट में ही हो रहा है, ठीक है, इंडिविजुअल्स के बीच में हो रहा है, दो इंडिविजुअल्स के बीच में हो रहा है। आगे बात समझ में? तो private law characterises the rights and obligations of the people and private bodies. ये जो होता है, ये जो आप देखेंगे यहाँ पे जो इंटरेस्ट होता है, किसका इंटरेस्ट सेफगार्ड किया जाता है, यहाँ पे एक प्राइवेट इंडिविजुअल का ही इंटरेस्ट सेफगार्ड किया जाता है। ठीक है, the private law tries to secure just private interest, ठीक है, freedom of the individual in the community. Most of the remedies in private law are of pecuniary और मॉनिटरी नेचर। अब ये जो ज़्यादातर देखेंगे आपको यहाँ पे जो रेमेडीज मिलती है, ठीक है, वो कंपनसेशन आपको मॉनेटरी फॉर्म में ही मिलेगा। ठीक है, अब जैसे कि हमने देखा था कि Public Law जो होता है, Public Law में क्या होता है, ये ए, अगर आप बहुत ही हीनियस क्राइम कमिट करते हैं तो आपको पनिशमेंट मिलती है। ठीक है, पनिशमेंट क्या मिलती है आपको, जेल में रहना पड़ेगा, है ना। अगर बहुत ही ज़्यादा हीनियस क्राइम किया, किया तो आपको कभी-कभी लाइफ इम्प्रिजनमेंट भी दे देते हैं, ठीक है, या फिर हैंग टू डेथ भी हो जाता है। तो वहाँ पे क्या होता है, वहाँ पे ऐसा कोई चीज़ नहीं है, ऐसा कोई चीज़ नहीं है जो कि कंपनसेट कर सके आप मॉनेटरी वैल्यूज़ में। लेकिन प्राइवेट में जो होता है, अगर आप कोई ऐसा लॉ, जो private Law के अंदर अगर आप कोई क्राइम करते हैं तो यहाँ पे मोस्टली ये देखा जाता है कि पिक्यूनियरी वैल्यूज़ में ही आपको ये जो कंपनसेशन होता है वो पे करना पड़ता है। ठीक है, इतनी बात समझ में आ गई। चलिए आगे बढ़ते हैं। The party who has infringed the law needs to pay some amount cash to the injured party and not to the state as determined the courts. ठीक है, स्टेट को नहीं देना पड़ता है, यहाँ पे इंडिविजुअल के ही बीच में ये चीज सॉल्व हो जाती है। ठीक है, तो private Law का मतलब क्या होता है, private Law का मतलब होता है कि यहाँ पे रिलेशनशिप फॉर्म किया जाता है इंडिविजुअल्स के बीच में। ठीक है, और यहाँ पे अगर आप कोई भी इनके अंडर कोई भी लॉज अगर जो आप इन्फ्रिंज करते हैं तो यहाँ पे आपको कंपनसेशन इन मॉनिटरी वैल्यूज में जो है वो देना पड़ता है। आगे बात समझ में? चलिए देख लेते हैं कि एग्जाम्पल्स में आखिरकार कौन-कौन से ऐसे लॉज आते हैं। देखिए, it covers various keys areas of law such as contracts. ठीक, कॉन्ट्रैक्ट में जो कॉन्ट्रैक्ट साइन होता है दो लोगों के बीच में, यहाँ पे आप देखेंगे कि ये दो लोगों के बीच में फॉर्म हो रहा है, है ना, तो रिलेशनशिप इंडिविजुअल्स के बीच में फॉर्म हो रहा है। और यहाँ पे अगर को-, कोई आप इन्फ्रिंज करते हैं उनका जो लॉज होता है तो वहाँ पे आपको मॉनिटरी वैल्यू पे करनी पड़ेगी या फिर पिक्यूनरी वैल्यू। ठीक है, प्रॉपर्टी जो लॉज, प्रॉपर्टी से रिलेटेड जो हो गए, है ना, जो डिस्प्यूट्स होते हैं, ट्रस्ट हो गए, ठीक है, टॉर्ट्स हो गए, टॉर्ट्स वगैरह जो हमने पढ़े थे, ठीक है, सक्सेशन हो गया एंड फैमिली लॉज। यहाँ पे आप मोस्टली देखेंगे कि ये इंडिविजुअल के ही बीच का मामला होता है जो कि इंडिविजुअल्स के ही बीच में सेटल किया जाता है, ठीक। आगे बात समझ में? तो ये हमारा कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया private Law का, और हमने आगे कॉन्सेप्ट जो क्लियर किया था वो Public Law का किया था, ठीक है। तो आई होप कि आपको ये जो कॉन्सेप्ट है समझ में आया हो, क्लियर हो, हो गया हो। तो चलिए इनके एम्स के बारे में जान लेते हैं। देखिए, Public Law का एम होता है, public law aims to protect the public interest, है ना, क्योंकि वहाँ पे सोसाइटी का इन्वॉल्वमेंट हो रहा है, है ना। कोई भी अगर चीज़ हो रही है, कोई भी अगर राइट जो है इन्फ्रिंज हो रहा है तो वहाँ पे सोसाइटी को अफेक्ट करेगा, है ना। सोसाइटी एज अ होल का कॉन्सेप्ट है। वहीं पे अगर आप private Law देखेंगे तो private law seeks to protect the rights of only private interest, ठीक है। यहाँ पे प्राइवेट इंटरेस्ट को ही प्रोटेक्ट किया जाता है, ठीक। तो ये एम हो गया पब्लिक और private laws के। आगे बात समझ में? तो आज का सेशन चलिए यहीं पे करते हैं एंड आई होप कि आपको आज का सेशन, सेशन इंटरेस्टिंग लगा हो और समझ में भी आया हो कि आखिरकार प्राइवेट और Public laws होते क्या हैं, क्योंकि जनरली लोगों को बस वो सुनने में आता है कि private Law होता है, Public Law होता है, लेकिन कॉन्सेप्ट के बारे में उतनी क्लियरिटी नहीं होती है। तो आई होप कि आपको बहुत ही ईजी वे में समझ आ गया होगा एग्जाम्पल्स के साथ, है ना। तो हम मिलते हैं अपने अगली सेशन में। Thank you so much for having me today for this session, और मिलेंगे हम अपनी अगली सेशन में कुछ नए इनोवेटिव इंटरेस्टिंग फैक्ट्स के साथ, वीडियोस के साथ, या फिर कोई भी ऐसा इन्फॉर्मेशन जो कि आप भी चाहते हो तो प्लीज़ कमेंट करिए, क्योंकि कमेंट जो आपका होता है उससे मुझे मोटिवेशन मिलता है to make more and more videos. Okay, and please like करिए, शेयर करिए सब ज़्यादा से ज़्यादा, सो दैट कि लोगों को लॉज के बारे में, हमारे जो इंडियन लॉज है बेसिकली उनके बारे में तो ज़रूर पता होना चाहिए। थैंक यू सो मच। मेरा एक इंस्टाग्राम आईडी भी है, वहाँ पे भी मैं बहुत सारे इंटरेस्टिंग फैक्ट्स जो है वो डालती ही रहती हूँ, तो आप उस मेरे आईडी पे जाइए, दैट इज़ लीगल स्कैनिंग, वहाँ पे भी आप बहुत सारे जो इंटरेस्टिंग फैक्ट्स के वीडियो है वो भी देख सकते हैं, और लीगल अपडेट्स में मैं डालती रहती हूँ, वो भी आप अपडेटेड रह सकते हैं। थैंक यू सो मच। मिलते हैं हम अपने अगले सेशन में। Till then take care, tata.